आज हमने सभी प्रशाषनिक अधिकारियों के साथ बैठके दीम उपकंड के लॉपडाउन के अपर जो सारी सिचुएशन आई थी उसको ने के बैठक करी थी ये एक सुमवार को करी है अगले सुमवार को हम फिर रिव्यू करेंगे इस सिचुएशन को सबसे महत्कुन दो दिन मुद्धा बात हुई है सबसे पहला मुद्धा जो है वो यह है कि कोई भी आदमी भुखा नहीं सोय है माने मुख्यमंत्री जी का डिरेक्टिव है उनको देखते वे इसके बड़ पुरा फोकस किया गया है कि कि किसी भी गरीब को भुखा नहीं सोने दिया जाए राशन के दुकानों से 70-80% राशन बढ़ चुका है और मैं सब को बनाना चाहूंगा कि 65,000 63,000 जो राशन कार्ट भोल्डर हैं भी इन देखटके उनको सब को राशन बटा जा रहा है और किसी तरह की कोई उसमें लापरवाई नी की जाएगी पूरी कमिटी बन भीम और देवगट में तकरीमन तकरीमन 20-21,000 लोगों को चिर्नित करके उनके अकाउंट में ड़ाई जार रुपया रहा है परिबन 45,000 लोगों के अकाउंट में पेंशन आ रही है 62-63,000 लोग राशन कार्ट होल्डर से जितको राशन मिल रहा है पांच किलो राशन अभी मिला है और बारा तरीक के बाद पांच किलो राशन और मिलेगा और वो निशुल्क मिलेगा मैं सब को कहना चाहता हूँ आप हमारी बिट्टी में से गए थी आखे जन्मेवे लोग है उन सरकारों ने आपके बारे में परवा नहीं करी जो गुजराट महराश में थे पर राजस्तान के जन्ना एक मुख्यमंत्री जी ने आपके बारे में सोचा है और आप लोगों के लिए भी जो लोग गुजरा साथ महराश्या हैं बे सहारा हैं मजदूर हैं दुकी हैं दलित हैं और उनको कुछ ना कुछ मदद चाहिए उनके लिए मदद सरकार भी देगी खाने के पैकेट्स भी आएंगे मैंने भी विधाय कोश से साथ लाक रुपे की राशी दिये और मेरे पूरे संपूर्ण विध रोड के इरविधाय कोश को इस कोरोना से फाइट करने के लिए मैंने समर्पित कर लिया है किसी को कहीं